Top 3 Best Gaming Smartphone under 20,000 तो यार अच मैं आपको Top 3 नहीं बताऊंगा Top 5 बताऊंगा बात करते है No.5 की No.5 की बात करते हैם No.5 की बात करने से पहले भी मैं आपको इतनी चीज़ कहा देना जातू आज मैं आपको 18,000 के प्राइसे रेज में भी smartphone बताऊंगा, 19,000 अगर आपका बढ़ेड है, आपके लिए भी बताऊंगा, 20,000 अगर आपके लिए भी बताऊंगा, अगर आपका बढ़ेड 20,000 से थोड़ा सा अपर जा सकता है आपके लिए भी smartphone बताने वालों, ठीक है categories wise भी आपको सब कुछ बताने वालों बात करते हैं, बात करते हैं, नम्बर फाब की नम्बर फाब की बात करो, नम्बर फाब पर यार मैंने रखा है Poco X3 Pro को, तो सबसे पहले में आपको इसके specification की बात करते हैं, आपको स्टमबर 2020 model देखने को मिल जाते हैं, आपको IPS LCD देखने को मिल जाते है, Gorilla Glass 6 की protection देखने को मिल जाते है, प्लस dust proof आपको स्मार्टफून देखने को मिलेगा, Snapdragon 816 देखने को मिल जाते है, जो की 7 nanometer technology के साथ बेज जाते है, तीन विड में स्मार्टफून देखने को मिल जाते है, 6 GB RAM के साथ, 8 GB RAM के साथ, storage देखने को मिल जाते है, Core camera setup देखने को मिल जाते है, 48 MP के साथ, 4K video shoot आप कर सकते है, 20 MP की selfie मिल जाते है, 5,160 MS की battery देखने को मिल जाते है, 33 Watt of fast charging मिल जाते है, तीन कल्स में देखने को मिलता है, POCO X3 Pro, तो यार, main specification मैं मैंने आपको बता दिया, POCO X3 Pro के, अभी बात करते हैं कि यह smartphone के लिए लोगों को लेना चाहिए, तो भी अगर आपने gaming करने हैं, multi-dasking करने हैं, आप सभी के लिए perfect deal होने वाला है, अगर आप POCO लवरो, आप इस smartphone के और आपको बता देना चाहता हूं कि मैंने दो smartphone रखे हैं, एक आता है Samsung Galaxy M31S, दूसरी आता है Samsung Galaxy M51, तो सबसे पहले बात करते है Samsung Galaxy M31S की, तो मैं आपको बता देना चाहता हूं, यह smartphone आपको like 18 से लेके 19,000 के price range में देखने को मिल जाता है, लेकिन अगर आपको बेड़ 20,000 है, 20,000 से भी अपर सोड़ा सा जा सकता है, तो मैं आपको recommend करना जाता हूं कि Samsung Galaxy M51 आपके लिए perfect deal होने वाला because उसमें आपको 7,000 mAh की battery मिल जाती, super angular display मिल जाती plus अगर आपने gaming करनी है, तो Samsung Galaxy M51 आपके लिए best deal होने वाला है, मैं आपको super AMOLED display देखने को मिल जाती है, जो की gorilla glass 3 की protection के साथ आती है, chipset की बात करूँ, आपको Xnox9 611 देखने को मिल जाता है, तो gaming के लिए ये smartphone best नहीं है, मैं आपको फिर से repeat कर देता हूं, gaming multitasking के लिए लेना चाहते हो, तो Samsung Galaxy M31 SM मत लेना आप, ठीक है, दो window में smartphone देखने को मिल जाता है, triple camera मिल जाता है, 64 megapixel के साथ, प्लस आपको 4K video option देखने को मिल जाता है, अगर मैं selfie की बात करूँ, आपको 32 megapixel की selfie मिल जाती है, selfie में भी आपको 4K video option देखने को मिल जाता है, 6000 damage की battery मिल जाती है, 33 walk of hour charger मिल जाता है, reverse charging भी sport करता है, fingerprint प्लस face unlock 730G देखने को मिल जाता है, जो की 8 nanometer technology के साथ पीज जाता है, अगर आपने high setting पे gaming कर रहे हैं, आप easily normally कर सकते हो, दो वेट में smartphone देखने को मिल जाता है, 6GB RAM के साथ, 8GB RAM के साथ, quad camera मिल जाता है, 64 megapixel के साथ, आपको 4K video option मिल जाता है, back camera में भी and front camera में भी, आपको 32 megapixel के आपको fast charging मिल जाते हैं, roast charging भी sport करता है, 3 colors में देखने को मिलता है, black color में, blue color में and white color में, minus point की बात करूँ, आपको like plastic frame में देखने को मिलेगा, तो case डाल कर यूज करना पड़ेगा, Samsung Galaxy M51 को, तो यहार main specification मैंने आपको बता दिया, Samsung Galaxy M31S के भी and मैंने आपको बता दिया, Samsung Galaxy M 51 के भी, अगर आपका budget 20-2000 हो जाता है, तो मैं आपको recommend फिर से कर देता हूँ, Samsung Galaxy M51 आपके लिए best दील होने वाला है, लेकिन अगर आपका budget 18,000 है, 19,000 है, जा 17,000 है, इस price range बे आपको Samsung Galaxy M31S देखने को मिल जाते हैं, लेकिन वो gaming के लिए, multitasking के लिए smartphone नहीं है, इस तीज को 3xR मैंने दखा Moto G16 को, अगर इस smartphone की बात करूँ, मैं सीधा ही specification की सबसे पहले बात करता हूँ, आपको like, अगर मैं इसके specification की बात करूँ, आपको 17-18,000 के price range में, Moto G16 देखने को मिल जाता, आपको IPS LCD देखने को मिल जाता, आपको Snapdragon 732G देखने को मिल जाता है, जो की 8 nanometer technology के स best deal होने वाला आप इस smartphone के और भी जा सकते हो, आपको सिर्फ एक वीड़ में smartphone ये देखने को मिल जाता है, 6GB RAM के साथ, प्लस आपको 128GB storage मिल जाता है, आपको triple camera मिल जाता है, 108 megapixel के साथ, आपको 4K video option मिल जाता है, back camera में, and front camera में, 600 ms की battery मिल जाता है, fast charging मिल जाता है, 20 watts की पल Moto Lover, अगर आपने gaming करनी, अगर आपने multi-dasking करनी, अच्छी display जाता है, अगर आपको big battery जाता है, आप सबी के लिए, ये जो smartphone है, best deal हो सकता है, आप जा सकते हो, Moto G16 के और एक बार इसको भी आप च्यागूर करना चाहते हो, जो link है, जो buying link है, वो description box में provide किया हुआ, तो च्य जल्दी जल्दी बोड़ा हो, तो miss out करी जा रहा हूँ, तो उसके लिए मैं पहले आपको sorry बोल देता हूँ, ठीक है, आँगे बात करते है, number 2 की, number 2 की बात करूँ, number 2 पे यार मैंने रख़ा realme 8 pro को, अगर इस smartphone की बात करूँ तो सब से पहले इसका design look of गर आपको पसंद आ स्मार्टफून देखने को मिलेगा, core camera मिल जाता है, 108 megapixel के साथ, 4500 image की battery देखने को मिल जाते है, 50W की fast charging मिल जाते है, reverse charging export नहीं करता, चार colors में आपको देखने को मिलेगा, realme 8 pro, तो यहर, main specification मैंने आपको बता दिया, realme 8 pro के, अगर आपने smartphone क्या हो जाना, आपे smartphone के और भी बात करते है, number one की, number one की बात करो, number one पर यार मैंने रखा, Redmi Note 10 Pro को, या Redmi Note 10 Pro Max को, इन दोनों smartphone में से, जो भी आपको सही लगता है, आप जा सकते हो, मैं आपको specification बताऊंगा, Redmi Note 10 Pro Max के, तो March 2021 model देखने को मिल जाता है, 67 inch की Super AMOLED display मिल जाते है, display quality बहुत सही है, जो की 120 refresher के सा देखने को मिल जाते है, प्लस आपको Gorilla Glass 5Q protection मिल जाते है, IP 53 rating मिल जाते है, chipset की बात करूँ, आपको Snapdragon 732G देखने को मिल जाते है, जो की 8 nanometer technology के साथ based है, तीन वेड में स्मार्टफून देखने को मिल जाते है, 6 GB RAM के साथ, 8 GB RAM के साथ, core camera मिल जाते है, 108 megapixel के साथ, प्लस, आपको 16 megapixel के साथ selfie मिल जाते है, 5020 MS की battery मिल जाते है, प्लस, 33 W का fast charging मिल जाते है, तीन करद में देखने को मिल जाते है, Redmi Note 10 Pro Max, तो यार, main specification मैंने आपको बता दिया, Redmi Note 10 Pro Max के, अगर आपने इस smartphone क्या हो जाना है, आप जा सकते है, तो यार, अभी मैंने आपको top 5 smartphone बता दिय है, conclusion की बात सीधा कर लेता हूं, तो यार, अगर मेरा budget होता, 18,000, 19,000, तो इस price range में मैं जाता है, Redmi Note 10 Pro Max के यार पास, या Redmi Note 10 Pro की आठीक है, तो अगर आपने भी जाना है, आप जा सकते हो, लेकिन अगर मेरा budget होता, 20,000, जा 20,000 से थोड़ा से एक्स्रा में जा सकता, तो मैं सच में जाता, Samsung Galaxy M51 गया, ठीक है, उसका जो chipset है, बहुत अगरा, long battery मिल जाते है, अच्छी display अच्छा, design look वगारा भी बहुत ही जादा अपर है, अगर आपने वो नहीं लेना, तो Redmi Note 10 Pro Max या Redmi Note 10 Pro Max प्रो जो है, वो आपके लिए best दी लोने वाला, आप इन दोनों स्मार्ट चल लगी, वीडियो को लाइक कर देना, comment कर देना, share कर देना, दोस्तों को भी देना, उनको भी कहते है, चान को कर दे सब्सक्राब वीडियो को कर देना, इस्ताग्राम पर कर ले फॉलो, link वह आपको description box में देखने को, मैल जागा, चावड कर लेना, अगर मैंने कोई भी च झाल, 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